आपने बहुत से लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि सर्दी के मौसम में ठंड से बचने के लिए थोड़ी सी ब्रांटी या रम पी लेनी चाहिए इससे शरीर में गर्मी आती है और किसी तरह का नुकसान नहीं होता लेकिन ड्रिंक करने के फाइदे तभी है जब ये सीमित मात्रा में रहे क्योंकि किसी भी चीज कियती बुरी होती है फिर चाहे वो नीबू पानी हो या फिर अलकोहॉल लेकिन आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या सच मुझ सर्दी के मौसम में ब्रांडी और रम पीना फाइदे मंद है और क्या आपको इसे पीना चाहिए औस्टियो परोसिस या फिर अर्थराइटस से जूज रहे लोग इस बात को बखू भी जानते होंगे कि सर्दियों का मौसम आते ही उनकी समस्या बरचाती है और हड्डियों में तेज दर्द होने लगता है ऐसे में सर्दी के मौसम में रम पीने से बोन मिनरल डेंसिटी बर जाती है और दर्द कम होता है साथ ही हड्डियों की मजबूती के लिए मासपेश्यों का भी मजबूत होना जरूरी है लहाजा अगर आप सर्दी के मौसम में सीमित मात्रा में रम का सेवन करते हैं तो आपकी मसल पेन की समस्या भी दूर हो जाएगी आपने भी सुना होगा और डॉक्टर्स भी ये बताते हैं कि सर्दी के मौसम में हार्ट अटाक का खत्रा बढ़ जाता है लहाजा सर्दियों में दिल की देख भाल करना बेहत जरूरी है कई रिसर्च में ये बात सामने आ चुकी है कि रम और ब्रांडीज सर्दियों में हार आट अटाक का खत्रा कम हो जाता है सदियों से लोग सर्दी के मौसम में ठंड से बचने के लिए रम और ब्रांडीज का सेवन करते आ रही हैं यहां तक कि कई बार वो नवजात बच्चे को भी शहद में मिलाकर थोड़ी सी ब्रांडी पिलाई जाती है ताकि उन्हें ठंड लगने से बचाया जा सके यह बात साबित हो चुकी है कि रम और ब्रांडी के सेवन से कुछ देर के लिए ही सही लेकिन शरीर गर्म हो जाता है सर्दी के मौसम में अकसर सांस से जुड़ी कई बिमारियां भी बढ़ जाती है खासतोर पर सर्दियों में पल्यूशन लेवल भ तकलीफ बढ़ जाती है ऐसे में ब्रांडी का सेवन मददकार साबित हो सकता है दरसल ब्रांडी में अंटी इंफलमेटरी प्रॉपर्टीज हो दी है जो सांस से जुड़ी तकलीफों को दूर करती है रिसर्च में ये बात भी सामने आई है कि वैसे लोग जो हर दिन ब्रां कोल्ट यानि की सर्दी जुखाम की दिक्कत वैसे तो सर्दी जुखाम बेना दवा के भी समय के साथ धीरे धीरे ठीक हो जाता है लेकिन अगर आप ब्रांडी और रम का सेवन करें तो कॉमन कोल्ट की समस्या से जल्द शुड़कारा मिल सकता है इन ड्रिंक्स में मौजूद अंटे माइक्रोबियल प्रॉपर्टी की वजह से कॉमन कोल्ट के दौरान अगर इनका सेवन किया जाता है तो जुखाम में राहत महसूस होती है सर्दियों में ब्रांडी और रम का सेवन भले ही फायदमन नजर आता हो लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप जितना दिल करें उतना पीना शुरू कर दें और अपने शरीर को नुकसान पहुंचा लें अगर सीमित मात्रा में इनका सेवन किया जाए तब है ये शरीर के लिए फायदमन है वरना इनके नुकसान बहुत अधिक है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारि के साथ तब तक के लिए जुड़े रही बोल्ट स्काय से